कक्षा बारहवीं विषय संस्कृत, कल आपका पेपर है एक तारीख को संस्कृत का। कक्षा बारहवीं वाले जितने भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने विषय संस्कृत लिया था उनके लिए यहाँ पर हम बताने वाले हैं मध्य प्रदेश कक्षा बारहवीं का अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 का संस्कृत का जो पेपर है उसके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो जितने भी दोस्त हमारे कक्षा बारहवीं वाले जुड़ रहे हैं वे सभी ध्यान दें। यहाँ पर आपको जो आपका पीडीएफ है वो टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया जाएगा, तो वहाँ से जाकर आप सभी दोस्त पीडीएफ डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम चैनल पर। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, उसी के नीचे हमारा एक और चैनल है ब्लॉग वाला, उसको भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। चलिए तो बात करते हैं आज के सभी क्वेश्चन आंसर और उनका हल। सभी दोस्त एक एक प्रश्न को यहाँ पर हल कीजिएगा अच्छे से और राइट आंसर लगा लीजिएगा। कल आपको यहाँ से प्रश्न देखने को मिलेंगे। 80 अंक का आपका पेपर आएगा, विषय संस्कृत अर्धवार्षिक परीक्षा एक तारीख, ठीक है, आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा। जितने भी दोस्त हमारे लाइव क्लास में जुड़ रहे हैं वे सभी ध्यान दें। यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी दोस्तों को मिलता रहे अन्य सब्जेक्ट का। साथ ही मैं आपको बता देता हूं, जितने भी दोस्त हमारे कक्षा बारहवीं वाले जुड़ रहे हैं वे सभी एक बार इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुंचाएं, क्योंकि दोस्तों आजकल ज़्यादा वीडियो डालने के कारण यूट्यूब ने नोटिफिकेशन भेजना बंद कर दिया है, तो इस कारण से आप अपने ग्रुप में इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद। चलिए बढ़ते हैं आ, आगे अपने इस पेपर की ओर। पीडीएफ तो आपको मिल ही जाएगा टेलीग्राम पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। अधोलिखितेषु उपसर्गः अस्ति, आगे जो पद लिखे गए उनमें से कौन सा उपसर्ग है? तो यहाँ पर देखिए ये तो है नहीं, संति भी नहीं है, इस्ता भी नहीं है, प्रति आपका राइट आंसर हो जाएगा, लगा लीजिए। चलिए आगे देखते हैं। देखिएगा यहाँ पर दोस्तों पश्ची तिथि इत्यस्य संधि अस्ति, तो यहाँ पर आपकी संधि कौन सी है? गुण, यण, दीर्घ, वृद्धि। तो यहाँ पर आप राइट आंसर लगा लीजिए दीर्घ संधि। कौन सी संधि? दीर्घ। ब ऑप्शन आपका राइट होगा, दीर्घ संधि आपका राइट आंसर हो जाएगा। दूसरा देखिएगा सज्जन, सज्जन इत्यत्र संधि अस्ति, सज्जन में आपको क्या बताना है? संधि बताना है। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा वो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपका व्यंजन संधि राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? व्यंजन, ठीक है, व्यंजन कर लीजिए। संधि विच्छेद होगा यहाँ पर सतधन जन, क्या हो जाएगा? सतधन जन आपका संधि विच्छेद हो जाएगा। अगला देखिएगा भवन्ति पेया इत्यत्र संधि अस्ति, भवन्ति पेया इत्यत्र संधि अस्ति, यहाँ पर संधि बताना है भवन्ति पेया में।
तो यहाँ पर आपकी जो संधि हो जाएगी वो हो जाएगी यण। देखिए इतना टाइम नहीं है आप लोगों के पास कि आप बिल्कुल इसको समझेंगे अच्छे से। जल्दी जल्दी मैं आपको बता देता हूँ, जितने भी लाइव क्लास हमारे दोस्त देख रहे हैं वे एक बार सभी लाइव क्लास को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगला वीडियो पाना चाहते हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन के बटन को प्रेस कीजिएगा, ऑल पर करना घंटी के बटन को। और बता देता हूँ मैं, टेलीग्राम पर पीडीएफ आपको अभी मिल जाएगा इस लाइव क्लास के ख़त्म होने के बाद, तो आप टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कीजिए, पढ़ाई कीजिए। कार्य साधिका इत्यत्र समास अस्ति। कार्य साधिका, तो यहाँ पर आपका जो समास है वो है तत्पुरुष समास। कौन सा समास होगा? तत्पुरुष समास आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए यहाँ पर अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका सप्तर्षि पदे समासः अस्ति। सप्तर्षि पद में आपको समास बताना है दोस्तों। तो सप्तर्षि सात ऋषियों का समूह, सप्तानाम ऋषिनाम समाहार, ये समास विग्रह हो जाएगा इसका। और इसमें जो समास है आपका द्विगु समास, ऑप्शन फर्स्ट आपका राइट होगा। अगला देखिएगा, हर्षेन सहितम इत्यत्र समास अस्ति। देखिए हर्षेन सहितम, तो इसको जब हम मिला देंगे तो क्या बन जाएगा? तो इसका बन जाएगा शाहर्षम। क्या बन जाएगा? साहर्षम। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अधोलिखितेषु अवयवम अस्ति। यहाँ पर अवयव आपको बताना है दोस्तों। तो अवयव देखिए यहाँ पर कौन सा है? छात्र तो संज्ञा है, महेश भी संज्ञा है, युवक भी आपका संज्ञा है, इति आपका क्या है? अवयव है। इसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है, तो ये अवयव है, इसका कोई खर्चा नहीं होता है, खर्च नहीं होता है मतलब, ठीक है। अगला देखिएगा, बालका मात्रा से गच्छति, बालक माता के साथ जाता है। अस्मिन वाक्ये अवयवम अस्ति। देखिए यहाँ पर आपको बताना है, इस वाक्य में अवयव बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मात्रा तो आपकी संज्ञा है, मातृ मूल शब्द इसमें संज्ञा है माता, बालक भी मूल ये संज्ञा है, और गच्छति आपकी क्रिया है, और से ही आपका अवयव हो जाएगा। तो बिना ऑप्शन के आप राइट आंसर लगा सकते हो से। चलिए ऑप्शन भी फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर से आंसर लगाएंगे आप, ठीक है, से ऑप्शन आपका राइट होगा यहाँ पर। देखिए यहाँ पर ऑप्शन में भी आपको दिख रहा है आंसर क्या होगा आपका, से, ठीक है। जैसे कि आपने देखा ऑप्शन में आपको ये से, यही राइट आंसर होगा। आगे देखिएगा, अधोलिखितेषु अवयवम नास्ति। आगे कौन सा अवयव नहीं है, आगे जो पद लिखे गए हैं उनमें से कौन सा अवयव नहीं है। सभी बारहवीं वाले दोस्त वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।
और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हो तो अगले वीडियो को ऐसे ही हमेशा पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। देखिए अवयव कौन सा नहीं है, ये तो अवयव है, ये भी अवयव है, ये भी अवयव है, बा ऑप्शन आपका अवयव नहीं है, तो राम को टिक कर दीजिए। चलिए आगे देखते हैं। आगे आपके क्वेश्चन लकार से हैं। देखिएगा यहाँ से क्वेश्चन को गलत मत करिएगा, आंसर गलत मत लगाइएगा। सेवते इत्यत्र लकार अस्ति, यहाँ पर आपको काल बताना है, कौन सा काल है सेवते में, तो यहाँ पर लगाइए आप लट लकार, कौन सा लट लकार आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। सेविष्यते इत्यत्र पुरुष अस्ति, सेविष्यते तो यहाँ पर आपका जो पुरुष हो जाएगा वो हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका प्रथम पुरुष, ठीक है, प्रथम पुरुष आपका यहाँ पर हो जाएगा। आगे देखिएगा सेवताम इत्यत्र लकार अस्ति, सेवताम में आपको लकार बताना है, तो सेवताम में जो आपका लकार होगा, अरे तो दोस्तों यहाँ पर देखिएगा सेवताम, सेवताम में लकार बताना है तो अतु अताम, ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो हो जाएगा लोट लकार लगाइए।
हेलो कहाँ गए?
चंद्रम सम इत्यत्र विभक्ति अस्ति, देखिए यहाँ पर आपकी जो विभक्ति है वो लगाइएगा द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति है इसमें चंद्रम सम। अगला देखिएगा राज्ञे इत्य, इत्यत्र विभक्ति अस्ति, राज्ञे, तो यहाँ पर आपकी जो विभक्ति है वो विभक्ति है चतुर्थी विभक्ति, आपका राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, चतुर्थी लगाइएगा, चतुर्थी आंसर होगा आपका। चलिए आगे और बता देते हैं यहाँ पर आपको, यहाँ प्रत्यय से आपके क्वेश्चन है, देखिए एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा, यदि इसमें क्या आएंगे तो आप राइट करके आएंगे। आदाय, इसमें जो प्रत्यय है आपका लप्पी प्रत्यय राइट आंसर है। हंतव्य इत्यत्र प्रत्यय अस्ति, यहाँ पर आपका जो प्रत्यय है वो तव्यत है। चलिए आगे बढ़ते हैं, तुमुन प्रत्यय का उदाहरण बताना है, तो यहाँ पर जो दोस्तों देखिएगा तुमुन, तो यहाँ पर जो तुमुन प्रत्यय है वो किसमें है, देखिए इसमें तो आपका कतवतु कतवा है, इसमें आपका पठितवान मतलब कतवतु है, इसमें कतवा है, इसमें कत शिरत शत्र है, इसमें आपका राइट आंसर है, बा ऑप्शन आपका राइट होगा। चलिए आगे देखिएगा, एक उपाय इत्यत्र विशेषणम अस्ति, यहाँ पर देखिएगा एक उपाय यहाँ पर आपको बताना है, विशेषण बताना है, ठीक है, लेकिन उपाय आपका विशेष हो जाएगा इसका एक, तो एक आपका राइट आंसर हो जाएगा, बिल्कुल राइट लगा दीजिए आंख बंद करके। अगला क्वेश्चन उत्तम संकल्प, यहाँ पर अगला क्वेश्चन है उत्तम संकल्प इत्यत्र विशेष्य अस्ति, यहाँ पर आपको विशेष्य बताना है और विशेष्य आपका हो जाएगा संकल्प, संकल्प राइट आंसर हो जाएगा आपका। सुप्तम इत्यत्र विलोम शब्द अस्ति, सुप्तम, ठीक है, यहाँ पर आपको इसका विलोम बताना है, तो इसका जो विलोम हो जाएगा सैनम, जागृतम, जागरणम, जागरूकता।
रोहित का
ठीक है, तो यहाँ पर देखिएगा सुप्तम का, तो इसमें राइट आंसर आपको लगाना है जागृतम।
हजार रुपये रोहित।
ठीक है, सुप्तम का मतलब होता है सोना, जागृतम मतलब जागना। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों। यहाँ पर देखिएगा मृत्यु इत्यस्य विलोम बताना है, मृत्यु का विलोम पद बताना है आपको, तो मृत्यु का हो जाएगा आपका मरणम। ठीक है, इसको राइट कीजिए। राजा इत्यस्य पर्याय सबम शब्द लिखना है। राजा शब्द का आपको पर्यायवाची बताना है यहाँ पर। देखिए नर तो होगा नहीं, मानव भी नहीं होगा, नायक भी नहीं होगा, निरप हो जाएगा। ठीक है, राइट कर लीजिए इसको। चलिए आगे भी इसी प्रकार आपको बता देते हैं, पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम, ये जोड़ी आप यहाँ पर देख सकते हैं, जोड़ी को राइट कर लीजिए, मिली हुई है। और यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर ये सभी क्वेश्चन आंसर हैं और इनको पढ़िएगा। टेलीग्राम पर अभी ये, ये पीडीएफ आपको भेज देते हैं। ठीक है।
अच्छा।